हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपके favourite YouTube channel new light NEET में, जहां पर मैं लेकर के आया हूं singh sir का सपना, अब पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का अधिकार भी सबको, <clears throat> जिसके तहत मैं लेकर के आया हूं 10 का दम। क्या लेके आया हूं? 10 का दम, मतलब IPL-05 का पेपर जिसमें 10 जो क्वेश्चन जो थे जो बहुत ज्यादा गलत हुए थे उनका डिस्कशन मैं लेकर के आया हूं। मेरा नाम है अक्षय गुप्ता। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। बढ़ते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन देखिए कितना आसान था। क्वेश्चन था द डिक्लाइनेशन इज ग्रेटर। तो डिक्लाइनेशन इज ग्रेटर मतलब डिक्लाइनेशन एंगल जो है वो ग्रेटर कहां पर होता है। तो अगर मैं आपसे ये कहूं सर ये एकदम के एकदम क्या है, एक एनसीईआरटी लाइन है, सबको एकदम पता होना चाहिए था कि एट हायर लैटिट्यूड पर जो डिक्लाइनेशन एंगल होता है वो बच्चों क्या होता है, सबसे ज्यादा होता है, ठीक है ना। तो इसका कौन सा पार्ट एकदम सही हो जाएगा, पहला पार्ट एकदम सही हो जाएगा। लेकिन बच्चों अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछ देता तो डिक्लाइनेशन इज लोअर या मिनिमम कहां पर होता है, तो भैया लोअर लैटिट्यूड पर होता है, ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा। एकदम एनसीईआरटी की लाइन में लाइन थी, उसमें कुछ खास नहीं था। अगले क्वेश्चन की तरफ चलिए बढ़ते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन है the VI characteristics of photodiode क्या होगा। तो बच्चों सबसे पहले हम समझते हैं कि यहाँ पर जो टर्म है हमारा फोटोडायोड, ये टर्म है क्या। तो भैया फोटोडायोड किस पर काम करता है, अगर आपको ये पता चल जाए तो आप आंसर इसका बहुत अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों जो फोटोडायोड होता है वो वर्क करता है रिवर्स बायस पर। किस पर काम करता है? रिवर्स बायस पर काम करता है, ठीक है। तो अगर हम आपसे ये कह दें क्या कि अगर कोई भी फोटोडायोड है उसका आप वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स बनाइए, ठीक है। तो बच्चों हमें यहां पर यह बात पता है कि ये रिवर्स बायस पर ही काम करता है, तो इसका जो वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स होता है वो कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है। सर आपने तीन लाइन क्यों बनाई? भैया अलग अलग इंटेंसिटी पर अलग अलग आपका रिवर्स करंट देखने को यहाँ पर बेसिकली मिलेगी, है ना। तो अब क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, the VI characteristics of photodiode lies in first, second, third and fourth quadrant. कौन सा क्वाड्रेंट में है? तो भैया ये फर्स्ट होता है, ये सेकंड होता है, ये होता है थर्ड। तो कौन सा पार्ट इसका सही हो जाएगा भाई? थर्ड क्वाड्रेंट में होता है ये, तो कौन सा पार्ट इसका सही हो जाएगा? थर्ड क्वाड्रेंट इसका एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये रिवर्स बायस में बेसिकली काम करता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है early sunrise and delay sunset are caused. Early sunrise मतलब इनके कहने का मतलब ये है कि जब हम लोग सूर्योदय देखते हैं तो वो थोड़ा सा जल्दी हो रहा है, और जब सनसेट मतलब जब वो, जब हमारा सूर्य सनसेट हो रहा होता है तो वो डिले हो रहा होता है, ठीक है। तो इसका रीजन क्या था बच्चों, बहुत ध्यान से बड़े समझते हैं चीजों को, बहुत बढ़िया मजा आएगा, सुनिएगा क्या। देखिए बच्चों अगर हम आपसे ये कहें सिंपल सी बात क्या कि मान लीजिए ये है अर्थ, जस्ट मुझे मैं बात कर रहा हूं जरा जरा सी, ठीक है, और हमने आपको यहां पर यहां पर बैठा दिया, ठीक, ओके। अब हम आपसे ये कह रहे हैं कि आपके लिए एक लाइन मैंने ये बनाई, एक लाइन मैंने ये बनाई, ठीक। अब जब बात करेंगे सन की, तो भैया सन पहले यहाँ पर था, मतलब जब आप सन को देखना चाहते हैं एग्जैक्ट अगर हम बात करें तो ये सेंटर बिल्कुल एकदम सामने आएगा, तो आपने देखा हाँ भाई सूर्योदय हो रहा है यहाँ पर। लेकिन देखो बच्चों यहाँ पर कहानी क्या चेंज हो जाती है, जब सन यहाँ पर होता है, ठीक है, मेरी बात समझना वो ध्यान से बच्चों, ठीक है, तो उससे निकलने वाली रेस बच्चों, उससे निकलने वाली रेस जानी चाहिए थी एकदम सीधी, ऐसे एकदम सीधी जानी चाहिए थी। बट बच्चों होता क्या है, जो एटमॉस्फेयर होता है चारों तरफ का, सन के चारों तरफ का जो एटमॉस्फेयर होता है, अर्थ के चारों तरफ का जो एटमॉस्फेयर होता है, अब जो लाइट रे आ रही होती है वो वैक्यूम से आ रही होती है, जैसे ही अर्थ के अंदर जाती है तो उसको मिल जाता है यहाँ पर एयर, ठीक है। अब एयर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो वैक्यूम से स्लाइटली थोड़ा सा डिफरेंस तो होता ही होता है। तो हम ये कह सकते हैं जो लाइट रे है वो भैया कहाँ से कहाँ जा रही है, रेयर से डेंसर की तरफ जा रही है, तो वो सीधी ना जाकर के थोड़ी सी बेंड हो जाती है। क्या हो जाती है बच्चों, थोड़ी सी बेंड हो जाती है, मतलब जाना चाहिए तो इसको एकदम सीधी, तो सीधी ना जा करके बच्चों ये थोड़ी सी बेंड हो जाती है, ठीक है ना। अगर ये थोड़ी सी बच्चों बेंड हो गई है, क्या हो गई है भाई, जानी चाहिए एकदम सीधी, लेकिन जाके थोड़ी सी ये बेंड हो गई है, तो जब ये बेंड हो गई तो हमको ऐसा लगता है कि इसकी जो इमेज है वो यहाँ कहीं पर पहले कहीं पर बन रही है, ठीक है। तो हमें ऐसा प्रतीत होता है कि सन पहले ही उदय हो गया है, पहले ही सनराइज हो गया है, ठीक है। अच्छा एनसीईआरटी में ये आपको एकदम लाइन बाय लाइन देखने को मिल भी जाएगा। कितने मिनट का डिफरेंस आता है, तो दो मिनट का आता है। कितने का आता है, दो मिनट, मतलब दो मिनट पहले ही वो सनराइज हो गया है, ठीक है। उसके बाद अब इसके ठीक रिवर्स की बात करें तो जब ये सनसेट हो रहा होगा, जब ये नीचे जा रहा होगा, भैया ये तो नीचे पहुँच गया है, लेकिन जैसे यहाँ पर पहुँचा लेकिन उसकी इमेज हमको फिर भी वहाँ पर देखने को मिल रही है, तो फिर दो मिनट का फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, डिले हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डिले हो जाएगा, ठीक है। अच्छा ये तो समझ में आता है। तो इसका रीजन क्या है, तो इसका रीजन ये है कि जब लाइट रे जब यहाँ पर ट्रेवल करती है तो वो बेंड हो जाती है टुवर्ड्स द अर्थ सेंटर। क्या हो जाएगी, बेंड हो जाती है टुवर्ड्स द अर्थ सेंटर। तो भैया अब देख लेते हैं ऑप्शन इसमें कौन सा सही है। तो bending of light ray towards centre of earth due to refraction is the correct answer. और ये रहा इसका एक्सप्लेनेशन, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। कौन सा पार्ट इसका सही होगा, तीसरा पार्ट एकदम बच्चा एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, if A B is incident wave front then refracted wave front क्या होगा, ये हमसे बेसिकली पूछा गया है, ठीक है बच्चों। अब ये देखिए यहाँ पर क्या है कि ये एक पैरेलल लाइन यहाँ पर गई है, ये कौन सा लेंस है भाई, कॉन्वेक्स लेंस बोला गया यहाँ पर क्वेश्चन में, ठीक। तो भैया जब इससे रिफ्लेक्शन, जब ये लाइट रे लेंस से पास करेगी तो भैया यहाँ पर होगा क्या जाएगा, तो ये कन्वर्ज हो जाएगी, ठीक है। <coughs> ठीक, अब बच्चों थोड़ा सोचो ध्यान से कि भैया ये तो कन्वर्ज हो गई। अब अगर हम कहेंगे इसका वेव फ्रंट बनाओ तो भैया आप ऐसे तो वेव फ्रंट बनाओगे कुछ इस तरीके से, इसके लिए वेव फ्रंट यहाँ पर ऐसे तो बनेगा, तो जब ये यहाँ से पास हो रही होगी तो जो उसका वेव फ्रंट का जो साइज होगा, जो उसका शेप होगा, वो कुछ इस तरीके से बनना चाहिए। तो इसका कौन सा पार्ट एकदम सही हो जाएगा बच्चों? इसका दूसरा पार्ट एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये कन्वर्ज होकर जब इधर जा रही है तो भैया इसके लिए वेव फ्रंट कुछ ऐसा बनेगा। अगर मैं इस जगह की बात करूँ तो वेव फ्रंट की डिजाइन कुछ कैसी हो जाएगी, कुछ इस तरीके से हमारी डिजाइन हो जाएगी, ठीक। चलिए आप अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन थे, अच्छे क्वेश्चन है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन देखिए कितना शानदार क्वेश्चन है। क्या है? An energy source will supply a constant current into the load if its internal resistance. कह रहा है कि एक एनर्जी सोर्स है वो कांस्टेंट करंट फ्लो कराना चाहता है लोड पर, तो उसके लिए इंटरनल रेजिस्टेंस क्या होना चाहिए? पहला ऑप्शन बोला है equal to the resistance of the load, दूसरा है very large as compare to the load resistance, तीसरा क्या है जीरो, और चौथा है non zero but less than the resistance of the load, ठीक। अब इस क्वेश्चन को मेरी बात को बहुत ज्यादा ध्यान से समझना बेटा। भैया अगर हम बात करें कि जैसे कि ये हो गया आपका लोड रेजिस्टेंस, ये हो गया आपका सेल का ईएमएफ ई, ये हो गया स्मॉल are और ये हो गया करंट। अब आप करंट इसमें बहाना चाहते हैं तो भैया करंट का फॉर्मूला यहाँ पर क्या हो जाएगा, E upon capital R plus small R हो जाएगा, ठीक। अब अगर आप चाहते हैं कि करंट हमारी कांस्टेंट रहे, क्या रहे करंट हमारी कांस्टेंट रहे, तो बच्चों दिमाग में सबसे पहले एक बात ये आएगी क्या कि यार अगर आर की वैल्यू और कैपिटल आर की वैल्यू को आप देखो, भाई ईएमएफ को देखना नहीं, हमें इन दोनों को देखना है क्योंकि इंटरनल रेजिस्टेंस के टर्म में हमें आंसर देना है। तो अगर मैं पहले की बात करूँ कि equal to the resistance of the load, अगर मान लीजिए आपने स्मॉल are की वैल्यू कैपिटल आर के मान लो बराबर कर दी, जस्ट इमेजिन, तो भाई साहब ये हो जाएगा टू आर. लेकिन जो कैपिटल आर है भैया वो क्या होगा, जब इसमें किसी भी कैपिटल आर की जो वैल्यू होती है वो वेरी करती है। क्यों करती है भाई साहब? जाहिर सी बात है अगर किसी भी लोड में अगर आप करंट फ्लो कराओगे तो हीटिंग इफेक्ट आएगा, तो आर की वैल्यू में कुछ ना कुछ चेंजेस देखने को मिल जाएगा, तो फिर वो वहाँ पर कांस्टेंट करंट नहीं रह जाएगी, ठीक है। तो ये वाला ऑप्शन जो होगा बच्चों क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब देखो very large as compare to the load resistance, ठीक है। अब इसकी बात समझते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें, कह रहा है कि आर की वैल्यू को कैपिटल आर से बहुत बड़ी कर दो, तो बच्चों जब ऐसा होगा, जब आर की वैल्यू को आप क्या कर रहे हो, कैपिटल आर से बहुत बड़ी कर रहे हो, तो उस केस में क्या होगा, ये लगभग बराबर हो जाएगा ई बाई स्मॉल are के। भाई ये वैल्यू बहुत ज्यादा है तो ये आर प्लस आर की वैल्यू लगभग किसके बराबर हो जाएगी, स्मॉल are के बराबर हो जाएगी। तो बच्चों उस केस में क्या होगा, अब आर तो वेरी करने वाला है नहीं, तो ये जो पूरा टर्म है ये कांस्टेंट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आर तो एक बार फिक्स हो गया, भाई एक बार हमने बैटरी बना दी है तो आर की वैल्यू तो चेंज होने वाली है ही नहीं, तो जब वो चेंज ही नहीं होगा तो जाहिर सी बात है ये पूरा का पूरा टर्म क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। तो बच्चों अगर हमें आई को कांस्टेंट करना है उसके लिए आर की वैल्यू को लोड रेजिस्टेंस से बहुत ज्यादा करना पड़ेगा, तब आपको आई जो है एकदम कांस्टेंट मिलेगा। तो बच्चों इसका कौन सा पार्ट सही हो जाएगा, इसका दूसरा पार्ट एकदम सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
When a capacitor is connected to a inductor, और कैपेसिटर कैसा है, इनिशियली चार्ज है, ठीक है। <coughs> अगर कैपेसिटर इनिशियली चार्ज है, is connected to a inductor, the change on the capacitor, है ना, and the current in the circuit the phenomena of कौन सा होगा, ये हमसे पूछा गया। अब मेरी बात को बहुत ध्यान समझना बच्चों। देखो अगर हम बात करें कैपेसिटर की, किसकी बात करें, कैपेसिटर की, जो पहले से क्या है, इनिशियली चार्ज है, मतलब इसके पास एनर्जी है, ठीक है, मतलब ये इनिशियली इसके पास एनर्जी है, ठीक। जब हम इसको एक इंडक्टर से कनेक्ट कर देते हैं, क्या कर देते हैं, एक इंडक्टर से कनेक्ट कर देते हैं, तो कुछ बच्चों को यहाँ पर ध्यान आ गया होगा भैया ये तो एलसी ऑसिलेशन वाली कहानी हो गई है। हाँ, और होनी भी चाहिए, क्यों, जैसे ही हम इसको इंडक्टर से कनेक्ट करते हैं तो भैया जो इंडक्टर होता है वो तो अपोजिंग नेचर का होता है, पहले तो वो खाली रहेगा, तो इसको अपनी एनर्जी भरनी, तो इससे एनर्जी लेना शुरू कर देगा, तो यहाँ से एनर्जी भर गई, जैसे ही पूरी भरी, ये तो अपोजिंग नेचर का था, तो जाहिर सी बात है ये फिर अपनी एनर्जी को लॉस करने की कोशिश करेगा, क्योंकि बगल में कैपेसिटर लगा हुआ था, तो ये फिर जैसे ही भरेगा, एनर्जी जैसी इसकी फिलअप हो जाएगी, पूरी भर जाएगी, तो फिर ये खाली होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये अपोजिंग नेचर का था, तो फिर से ये कैपेसिटर भरना शुरू हो जाएगा, फिर ये भरेगा तो ये फिर से खाली हो जाएगा। कहने का मतलब ये है कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट होकर के मैग्नेट में जाएगी और मैग्नेटिक एनर्जी कन्वर्ट होकर के किसी फिर से इलेक्ट्रिकल में चली जाएगी, और ये प्रोसेस लगातार लगातार होता रहेगा अनंत काल तक की, ठीक है बच्चों। तो होगा क्या, ये सिस्टम सेम वैसा ही होता है जैसे स्प्रिंग कांस्टेंट में नहीं होता है। स्प्रिंग वाले में क्या मान लीजिए कोई एम मास की बॉडी को खींच के ऐसे छोड़ देते हैं, तो पहले क्या कहते हैं काइनेटिक, फिर पोटेंशियल, फिर काइनेटिक एनर्जी, फिर पोटेंशियल एनर्जी, और इस तरीके से ऑसिलेशन होता रहता है। तो ये केस बिल्कुल कैसा हो जाता है, ऑसिलेशन का केस हो जाता है। और इस टॉपिक का नाम ही हमारे एनसीईआरटी में क्या है, एलसी ऑसिलेशन है। तो हम ये कह सकते हैं किसमें हो जाता है भैया, ये इलेक्ट्रिकल ऑसिलेशन एकदम सही ऑप्शन हो जाता है। इसका कौन सा पार्ट सही है, इलेक्ट्रिकल ऑसिलेशन। बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, a dip needle, a dip needle which is free to move in vertical plane perpendicular to the magnetic meridian क्या होगा? तो बच्चों एक बार समझो ध्यान से, अगर हम बात करते हैं मैग्नेटिक मेरिडियन में, मैग्नेटिक मेरिडियन का जो वर्टिकल प्लेन, जो परपेंडिकुलर प्लेन होता है, क्या होता है, जो परपेंडिकुलर प्लेन होता है, उस प्लेन पर जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है मैग्नेटिक फील्ड का बच्चों वो तो जीरो होता है। तो बचता क्या है, सिर्फ और सिर्फ वर्टिकल कंपोनेंट। बचता क्या है, सिर्फ और सिर्फ वर्टिकल कंपोनेंट बचता है। तो इसका मतलब अगर आप डिप निडल को, अगर आप निडल को वहां पर छोड़ोगे तो वो घूम फिर के फिर वापस कहां पर चला आएगा, वर्टिकल में ही आ जाएगा। तो इसका कौन सा पार्ट सही हो जाएगा, वर्टिकल हो जाएगा। कौन सा पार्ट सही हो जाएगा, वर्टिकल। रीजन क्या है, रीजन क्या है, मैग्नेटिक मेरिडियन के अगर परपेंडिकुलर प्लेन की अगर हम लोग बात करें तो वहां पर हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो मैग्नेटिक फील्ड का होता है वो जीरो होता है, सिर्फ वर्टिकल कंपोनेंट होता है। तो अगर आप मिडिल को छोड़ोगे तो वो घूम फिर के कहां पर आ जाएगी, वर्टिकल पर आ जाएगी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। न्यूक्लियर फोर्स की बात कर रहा है यहाँ पर, कह रहा अट्रैक्टिव फॉर डिस्टेंस, ये है, ये ऑप्शन दिए गए हैं। भाई साहब हम आपको न्यूक्लियर फोर्स के बारे में थोड़ा सा आपको बताना चाहते हैं। क्या बेटा, जो न्यूक्लियर फोर्स होता है वो 0.8 फर्मी लेवल पर गजब का अट्रैक्शन देता है। क्या देता है, गजब का अट्रैक्शन देता है। कहां पर, 0.8 फर्मी पर क्या देता है, गजब का अट्रैक्शन देता है। मेरी बात समझना बहुत है। बट जैसे ही डिस्टेंस कम होने लगती है, मतलब अगर डिस्टेंस लेस देन 0.8 फर्मी पर जाएगी, वैसे ही वो रिपल्सिव देने लगता है। क्या होने लगता है वहां पर? फोर्स कैसा होता है? रिपल्सिव फोर्स हो जाता है। ये बात हमेशा ध्यान रखना, क्या कि 0.8 फर्मी पर अट्रैक्शन बहुत अच्छी खासी तरीके से होता है, न्यूक्लियर फोर्स अट्रैक्शन बहुत बढ़िया देता है, लेकिन जैसे ही डिस्टेंस कम होती है, 0.8 फर्मी से जैसे ही कम होने लगती है, वैसे ही ये रिपल्सिव नेचर में आ जाता है। ठीक है, ये बात ध्यान रखना। सर इसके बढ़ाओगे तो क्या होगा? अगर आप डिस्टेंस को बढ़ाते जाओगे तो जो उसका अट्रैक्शन है पहले धीरे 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 कम ही होता चला जाएगा। लेकिन एक बात हमेशा ध्यान रखनी है, क्या क्या ध्यान रखनी है कि जैसे ही आप 0.8 फर्मी से कम जाओगे, जैसे ही कम जाओगे, भले ही आप 0.7 फर्मी पर चले जाओ, तुरंत वो रिपल्सिव नेचर पर आ जाता है। ठीक है, तो कौन सा पार्ट की तरफ हम लोग बढ़ना चाहिए? ये वाले पार्ट की तरफ बढ़ना चाहिए। क्या? Repulsive for distance R is less than 0.8 fermi पर होना चाहिए। अगर आप ज्यादा की बात करो तो अट्रैक्शन रहता है नो डाउट, बट तुरंत रिपल्सिव नहीं होता है, इसलिए चौथा पार्ट नहीं हो सकता, ये बात ध्यान रखिएगा। अगले तरफ बढ़ेंगे। अगला क्या है? The ratio of contribution made by the electric field and magnetic field component to the intensity of an electromagnetic wave. <coughs> अगर हम बात करें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की बच्चों, तो वहां पर अगर मैं इंटेंसिटी की बात करता हूं तो फॉर्मूला होता है यू एवरेज इंटू सी होता है। अब जब हम बात करेंगे इस एनर्जी की, यू एवरेज की बात करेंगे, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं किसके लिए। अगर मैं इलेक्ट्रिक की बात कर लेता हूं, किसके लिए बात करता हूं? इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से जो यू एवरेज आता है, जो एनर्जी जो स्टोर होती है, जो आता है, वो क्या होता है? तो one upon epsilon naught E naught square होता है बेटा। ठीक है, और मैग्नेट के लिए क्या होता है? तो बच्चों मैग्नेट के लिए क्या होता है? B naught square divide by two mu naught होता है। क्या होता है? B naught square divide by two mu naught होता है। ठीक है बच्चों, अब अगर हम आपसे ये कह दें कि अगर, अब हमसे पूछा क्या गया है कि भैया क्या पूछा गया था, ratio of the contribution made by the electric field and magnetic field component to the intensity of electromagnetic wave. तो इंटेंसिटी में क्या फर्क पड़ता है? तो कुछ लोगों को ऐसे लगता होगा यार अब क्या करें क्या करें, लेकिन एक चीज बहुत ध्यान समझो क्या, कि जब हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की, कुछ प्रॉपर्टी होती है, मैं यहां पर डिस्कस करने वाला हूं और उसी से हमें ये बात समझ में आएगी। क्या सर? सर होता क्या है कि E naught upon B naught की जो वैल्यू होती है वो सी के बराबर होती है, पहली चीज। तो उस हिसाब से ई नॉट बराबर क्या हो जाएगा, सी बी नॉट के होगा, कहीं बहुत बढ़िया। ठीक है, तो ई नॉट बराबर क्या हो जाएगा, सी बी नॉट के बराबर होगा। अगर मैं ये वैल्यू यहां पर उठा के रख दूं तो भाई साहब यू एवरेज क्या आ जाएगा, वो ध्यान देखिएगा, half epsilon C B naught का स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, अब अगर हम कहें ये क्या आ गया, तो half epsilon naught C square B naught square हो गया। सर जी अब क्या करें, अब एक बात ध्यान रखो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की एक और खास बात होती है क्या, कि जो सी स्क्वायर होता है वो divide by one upon epsilon naught into mu naught के बराबर होता है। क्या होता है? One upon epsilon naught into mu naught के बराबर होता है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, मैं यहाँ पर रफ करके लिख देता हूँ। क्या बोला मैंने, बहुत ध्यान से समझिएगा कि जो सी स्क्वायर होता है वो बराबर होता है म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट के बराबर होता है। तो इस हिसाब से अगर मैं एप्सिलॉन नॉट को उधर भेज दूँ तो एप्सिलॉन नॉट सी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, वन अपॉन म्यू नॉट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वन अपॉन म्यू नॉट। इसका मतलब अगर मैं इसकी जगह क्या लिख सकता हूं बेटा, बहुत ध्यान से समझना, इसकी जगह मैं लिख सकता हूं वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो बच्चों यू एवरेज क्या आ गया है, वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट, बगल में टू और ऊपर है बी नॉट स्क्वायर हो गया। अरे सर ये क्या, अरे ये तो वही एनर्जी है जो मैग्नेटिक के लिए हुआ करती थी। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के केस में दोनों तो बराबर हो गई हैं, और अगर दोनों बराबर हो गई हैं तो फार्मूले के हिसाब से बच्चों अगर हम आपसे ये कह दें, क्या इस फार्मूले के हिसाब से देखें तो भैया सी तो कांस्टेंट होता है, इसको भी हमने कांस्टेंट कर दिया है, तो फिर कोई भी फर्क पड़ने वाला नहीं है। इसका मतलब कौन सा पार्ट इसका सही हो जाएगा, इसका पार्ट सही हो जाएगा वन इश्यू वन हो जाएगा, एकदम सही हो जाएगा। तो ये था इसका बेहतरीन एक्सप्लेनेशन। अगर आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के बारे में ये बातें नहीं पता है तो जरूर आप इस क्वेश्चन को गलत करके ही आओगे। तो अब अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, <coughs> तो ये तो बिल्कुल एकदम, अ, डेटाबेस क्वेश्चन है, इसमें कुछ खास नहीं था। क्या current I H curve for a paramagnetic material. अगर हम पैरामैग्नेटिक मटेरियल की बात करें तो बच्चों जो आई होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एच के। तो अगर हमें ग्राफ बनाना होगा यार, तो यार जाहिर सी बात है अगर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का हमें ग्राफ बनाना है तो वो तो एकदम स्ट्रेट लाइन होता है। तो चेक कर लेते हैं कौन सा पार्ट एकदम सही है। तो भाई साहब कौन सा पार्ट एकदम सही हो जाएगा, इसका तीसरा पार्ट एकदम सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन कहता है, ये थे हमारे बच्चों दस क्वेश्चन जो आपने IPL-05 टेस्ट पेपर में गलत किए हुए थे, ठीक है बच्चों। तो हम आपसे ये कहेंगे कि आप इस क्वेश्चन को दोबारा फिर से देखिए और देखिए हम इस क्वेश्चन में क्या इंप्रूवमेंट ला सकते हैं, तभी ये हमारी सीरीज हम लोगों की यहाँ पर चली है। धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में, तब तक कनेक्टेड रहिए हमारे चैनल से, newlightneet से। थैंक यू बेटा।
गुड मॉर्निंग एवरीवन। चलिए हम लोग लेके आते हैं, आए हैं 10 का दम। इसमें जो most, uh, question, most of the question जो बच्चों के गलत हुए हैं उसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। और 10 का दम स्टार्ट करने से पहले हम लोग, अ, ये बता दें कि इसमें जो क्वेश्चंस जो आपके ज़्यादा गलत हुए हैं हम लोग वो डिस्कस करते हैं, ठीक है। चलिए अब आइए हम लोग इसके तहत singh sir के मिशन को आगे बढ़ाते हैं। पढ़ने का अधिकार सबको और डॉक्टर बनने का अधिकार भी सबको। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर पे 10 कदम, IPL-05 का ये क्वेश्चन है, 10 कदम। और इसमें से एक क्वेश्चन नंबर 68, क्वेश्चन नंबर 68 देखिए, 178 स्टूडेंट का ये क्वेश्चन क्या हुआ है, गलत हुआ है, 178। अब इस क्वेश्चन में देखते हैं कि क्या ऐसा था कि ज्यादातर बच्चों के क्वेश्चन गलत हुए हैं। तो given below two statement, the temperature 30.9 kelvin is called critical temperature of carbon. 9.8 क्या कह रहा है कि क्रिटिकल टेम्परेचर नाइन, अ, 30.98 केल्विन क्रिटिकल टेम्परेचर। क्या भैया ये कार्बन डाइऑक्साइड का क्रिटिकल टेम्परेचर होता है? पहली बात तो ये है कि ये होता है 31.1, वो भी डिग्री सेंटीग्रेड में, यानी आपका पहला स्टेटमेंट क्या हो गया, रॉन्ग हो गया है। सेकेंड स्टेटमेंट पे आते हैं, at 1 atmosphere present boiling point, boiling temperature is called normal boiling point, और if pressure is 1 bar then standard boiling point. ठीक है, बिल्कुल सही बात है। आप देखिए बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, when vapour pressure of liquid become exactly equal to atmospheric pressure, तो वो क्या होता है, वो किसी भी लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट होता है, किसी सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट होता है। तो आपका स्टेटमेंट सेकंड करेक्ट है, स्टेटमेंट फर्स्ट आपका रॉन्ग है, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, statement 1 is, uh, incorrect but statement second is correct. ठीक है, तो आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ पे थर्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। असर्शन रीजन का क्वेश्चन है। <clears throat> चलिए असर्शन में क्या कह रहा है, effect of temperature on equilibrium constant given by van't Hoff factor. भैया इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का जो वांट हॉफ फैक्टर, उम, से टेम्परेचर और इक्विलिब्रियम, उम, कांस्टेंट का जो रिलेशन होता है, क्या वांट हॉफ फैक्टर से मिलता है? बिल्कुल मिलता है बेटा। ये कितना होता है, delta G is equal to minus R T, uh, R T L N, L N. अब उसके बाद यहाँ पे क्या होता है, के इक्विलिब्रियम। अब के सी हो सकता है, यहाँ पे के पी हो सकता है, ये आपका वांट हॉफ इक्वेशन है। और इसमें आपका टेम्परेचर और किसके बीच में रिलेशन होता है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, यानी असर्शन इज करेक्ट। आइए हम लोग देखते हैं रीजन क्या करेक्ट है कि नहीं है। Reason van't Hoff equation log K one upon K two delta H two point three zero three, T one, T two minus T one upon T one upon T two upon T one into T two. चलिए वांट हॉफ इक्वेशन से हम लोग ये चीजें निकालते तो हैं, लेकिन यहाँ पे आप खास बात देखो कि यहाँ T two minus T one है, तो यहाँ पे क्या होता है के टू अपान के वन, यानी रीजन हमारा यहाँ पे इनकरेक्ट हो गया, और रीजन इनकरेक्ट हो गया तो assertion is correct, reason is incorrect. ठीक है, तो आइए देखते हैं A is correct but R is not correct. Answer कौन सा हो जाएगा आपका, सेकंड आंसर हो जाएगा। क्लियर है बेटा? चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 69। आप देखिए 69, 102 बच्चों के ये गलत हुए हैं क्वेश्चन, 102 बच्चों के ये क्वेश्चन क्या हुए हैं, गलत हुए हैं। तो आइए देखते हैं bond dissociation enthalpy of X two Y two.
X Y and X Y bond dissociation enthalpy का रेशियो आपको गिवन है, ठीक है। Delta H formation of X Y दिया हुआ है, एंथैल्पी दिया हुआ है निगेटिव में, ठीक है। बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी एक्स टू की पूछ रहा है। चलिए अब हमारे पास क्या है, एक्स टू है, वाई टू है और इससे क्या बन रहा है, एक्स वाई का फॉर्मेशन हो रहा है। बैलेंस कर लेते हैं, वन बाई टू, ये भी हो गया आपका वन बाई टू और एक्स वाई आपका क्या हो गया, फॉर्मेशन हो गया। अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो क्या दिया हुआ है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, और जब बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी दिया होगा तो आप क्या करोगे, रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट करके एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन निकालोगे। तो यहाँ पे delta H of reaction is equal to क्या हो जाएगा, summation of the enthalpy delta H of reactant minus summation of the enthalpy of delta H of product हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अब देखते हैं यहाँ पे x की वैल्यू क्या दिया हुआ है, one is two point five is to one. चलिए देखते हैं, ये डेल्टा एच की वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है माइनस टू हंड्रेड, तो ये हो गया आपका माइनस टू हंड्रेड। और यहाँ पे अगर हम लोग समेशन करते हैं तो एक्स टू की वैल्यू कितना है, वन, तो यहाँ पे हम लोग कहते हैं वन बाई टू। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से हमको क्या निकालना है, ये एक्स टू का बॉन्ड एनर्जी निकालना है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको ये कांस्टेंट मान लेते हैं, यहाँ पे वन इंटू एक्स कह देते हैं इसको, ठीक है, प्लस वन बाई टू, ये है आपका जीरो पॉइंट फाइव एक्स माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका वन एक्स, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास क्या आएगा, यहाँ पे अगर हम लोग कैलकुलेट करते हैं तो ये आ जाएगा माइनस का जीरो पॉइंट टू फाइव, कितना आ रहा है, माइनस का जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है। वन में से इसको माइनस करेंगे तो माइनस का जीरो पॉइंट टू फाइव एक्स, ये हो गया इक्वल टू किसके हो गया 200 के, यानी x की वैल्यू कितना हो जाएगी, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, x की वैल्यू कितनी हो जाएगी 200 अपॉन 0.25, 0.25, ये कितना आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा 800, ठीक है, ये कितना आ जाएगा 800। तो आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, 800 किलो जूल पर मोल। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, given below two statement, a buffer of acidic pH we use weak acid, बिल्कुल सही बात है, and salt form from the strong, form with strong base, ये बात भी सही है। इक्वेशन क्या होगी, pH equal to P K A log conjugate base upon, conjugate base upon base, नहीं कॉन्जुगेट बेस अपान एसिड होगा, इसलिए ये स्टेटमेंट थोड़ा थोड़ा सा आपको क्या क्या इसमें चेंज किया गया है, यहाँ पे कॉन्जुगेट बेस अपान एसिड होगा। अब दूसरे स्टेटमेंट पे आते हैं, अब buffer of basic pOH use, ठीक है, use weak base, basic pOH use वीक बेस और यहाँ पे salt form from the strong acid, ये बात तो चलो सही है, लेकिन P O H is equal to P K B minus का लॉग, अब देखिए ये सही है, यहाँ पे प्लस की जगह पे क्या ले लिया है, माइनस ले लिया है, यानी स्टेटमेंट ये भी आपका क्या हो गया, इनकरेक्ट, यानी both statement one, both statement आपका कौन सा इनकरेक्ट है, बोलिए भैया, ठीक है, <clears throat> both statement one and statement two are incorrect, ये आपका पहला आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग बेटा। हाँ, क्वेश्चन क्या कह रहा है, pH of saturated solution barium hydroxide is बारह, twelve, the value of solubility product. आपको सॉल्युबिलिटी पूछ रहा है, बेरियम हाइड्रोक्साइड ये डिसोसिएट होगा आपका किसमें, B A plus plus and two O H minus. अगर मैं सॉल्युबिलिटी की बात करूं तो यहाँ पे सॉल्युबिलिटी एस होगी और यहाँ पे सॉल्युबिलिटी टू एस होगी, और आप जानते हो ये कैसा टाइप है, ए बी टू टाइप है, ठीक है, ये कैसा है, ए बी टू टाइप है। अगर यहाँ पे सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट निकालना है तो K S P is equal to क्या कर लेते हैं, फोर एस क्यूब, क्या कर लेते हैं, फोर एस क्यूब। अगर मुझे एस की वैल्यू पता चल जाए तो मुझे क्या पता चल जाएगी, सॉल्युबिलिटी। अब यहाँ पे देखिए ओ एच माइनस दिया हुआ है, इसकी जो, आ, आपका पी एच, यहाँ पे पी ओ एच दिया हुआ है, यहाँ पे क्या है बेरियम हाइड्रोक्साइड, इसका पी एच दिया हुआ है। अगर पी एच आपका बेरियम हाइड्रोक्साइड का ट्वेल्व है तो पी ओ एच कितना होगा, फोर्टीन माइनस ट्वेल्व, पी ओ एच कितना होगा, फोर्टीन माइनस ट्वेल्व, इसका मतलब ये कितना हो गया, टू। और अगर पी ओ एच आपका फोर्टीन माइनस ट्वेल्व है तो आप इसका एंटीलॉग ले लोगे और क्या आ जाएगा आपका ओ एच माइनस कंसंट्रेशन कितना आ जाएगी, ओ एच माइनस कंसंट्रेशन ये आ जाएगी आपकी ten to the power minus two. कितना आ गया बेटा, ten to the power minus two. अगर मैं यहां पे बात करूं तो ये सॉल्युबिलिटी, अगर मैं यहां पे बात करूं तो यहां से सॉल्युबिलिटी निकालिए, ये टू एस है और ये एस है, यानी बेरियम आयन की कंसंट्रेशन क्या होगी, इसके कंसंट्रेशन की आधी होगी, तो यहां से हम लोग एस निकाल सकते हैं। एस कैसे निकालेंगे यहां से, तो ये हम लोग क्या होंगे, ये टू एस है, ये एस है, तो इसके हाफ कंसंट्रेशन है, यानी अगर मैं एस की बात करूं यहाँ पे तो एस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, या आप कह सकते हो कि बेरियम आयन की बात करो, इसी का या बेरियम आयन की बात करो तो ये कितना हो जाएगा इसका concentration, ten to the power minus two divided by two. Clear है? और यही क्या है आपका एस की वैल्यू है, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट आप, आपको निकालना है, सॉल्युबिलिटी आपको मिल चुकी है। अब यहाँ पे वैल्यूज पुट कर सकते हैं, K S P is equal to four S cube, S की वैल्यू कितनी है बेटा, four S cube ten to the power minus two upon two. अब ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका four into ten to the power minus six divided by eight, ये चला जाएगा फोर इंटू टू, ठीक है। तो अब यहाँ से अगर हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी ten to the power minus six divided by two, यानी आप इसको क्या कर सकते हो, ten by into ten to the power minus seven upon two लिख सकते हैं। अब ये फाइव टाइम्स जाएगा, यानी ये आंसर आ गया आपका five into ten to the power minus seven. आइए देखते हैं कौन सा आंसर है। Five into ten to the power minus seven आपका आंसर आ गया है फोर्थ। क्लियर है बेटा, ये आपका कहाँ से आंसर आ गया, फोर्थ। तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से सॉल्युबिलिटी से इसको कंपेयर कर सकते हैं। बात समझ में आ गई होगी आई थिंक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है बेटा, काइनेटिक रिलेशन दिया हुआ है यहाँ पे। क्या दिया हुआ है, काइनेटिक रिलेशन। क्वेश्चन, उम, देखने में बड़ा है लेकिन कुछ खास इसमें नहीं है। यहाँ पे क्या कह रहा है आप इस बात को समझिए। इनिशियल प्रेशर जो है आपका पॉइंट फाइव है, दो घंटे के बाद इसका प्रेशर क्या हो जा रहा है, आपके एक रिएक्शन है जिसमें दो घंटे बाद इसका प्रेशर पॉइंट सेवन एटमॉस्फेयर हो जा रहा है। रेट कांस्टेंट दिया हुआ है आपको और रेट ऑफ रिएक्शन पूछा हुआ है, ठीक है। चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब जैसे हमारे पास ए है, इससे बन रहा है टू बी प्लस सी, सारे गैसियस हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखते हैं कि इसकी initial T equal to zero पे अगर हम लोग बात करें यहाँ पे, तो इसकी initial, um, concentration T equal to zero पे अगर हम लोग बात करें तो इनिशियल कंसंट्रेशन कितना है, पॉइंट फाइव एटमॉस्फेयर। प्रेशर जो है ये कितना है बेटा, पॉइंट फाइव एटमॉस्फेयर, ठीक है। अब कह रहा है कि दो घंटे बाद जो इसका टू आवर्स के बाद इसका प्रेशर, जब ये नहीं था तो अब इसका प्रेशर क्या हो जा रहा है, पॉइंट सेवन। यानी अगर मैं बात करूं ये, अ, गैसेस का, अ, प्रेशर जो हो रहा है, टोटल प्रेशर कितना हो जा रहा है, पॉइंट सेवन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर हम लोग स्टोइकियोमेट्री लगाएं तो जीरो पॉइंट फाइव माइनस एक्स ये हो गया, और ये हो जाएगा आपका टू एक्स बनेगा, और ये कितना बनेगा, एक्स बनेगा, ठीक है। अब यहां से अगर हम लोग x की वैल्यू कैलकुलेट कर लें तो अपने को यहां से आपको एक ही कंसंट्रेशन या एक ही प्रेशर यहाँ पे कंसंट्रेशन आपको पता चल जाएगी। अब देखिए यहां से क्या होगा कि आप इसको सम कर लीजिए, 0.5 minus x plus two x plus x is equal to, ये किसके बराबर है, इसको बता दिया गया है कि यहाँ पे ये पॉइंट सेवन एटमॉस्फेयर के बराबर होता है, तो पॉइंट सेवन ले लेते हैं इसको, माइनस एक्स से प्लस एक्स कैंसिल, ये हो गया आपका 0.5, 0.5 को इधर ले जाइए, कितना आ जाएगा 0.2, यानी ये हो गया आपका two x is equal to zero point two x equal to zero point two, यानी एक्स की वैल्यू हमारे पास आ गई कितना, 0.2 की जगह पे Zero point two upon two, ये आ गया आपका 0.1। अब हमको क्या पता चल चुका है, x की वैल्यू पता चल चुकी है, ठीक है। अब x की वैल्यू अगर हम लोगों को पता चल चुकी है तो अब क्वेश्चन में कुछ खास बचा नहीं है, ठीक है। यहां से अगर हम लोग देखें तो इसकी अपने को कंसंट्रेशन मिल जाएगी। कंसंट्रेशन इसकी कितनी हो गई, x यहां से निकालो, यहाँ पे 0.5 माइनस ये x की वैल्यू 0.1, ये इक्वल हो जाएगा 0.4 के, ठीक है, 0.4 आ गया। अब हम लोग रेट निकाल सकते हैं, डी ए अपान ए के रेस्पेक्ट में D A upon D T is equal to क्या हो जाएगा, के। के क्या है, रेट कांस्टेंट, ए की रेस्पेक्ट में, इसके रेस्पेक्ट में निकालना है रेट ऑफ रिएक्शन। तो अब यहाँ पे के की वैल्यू आपको गिवन है, के की वैल्यू कितनी है बेटा, के की वैल्यू है ten to the power minus three, और यहाँ पे आप निकाल चुके हो ए की वैल्यू कितना है 0.4। आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा आपका four into ten to the power minus four. अब देखिए कौन सा आंसर आपका मैच कर रहा है, four into ten to the power minus four atmosphere per second. तो प्रेशर यहाँ पे ये इतना आ गया इस कंसंट्रेशन पे। अच्छा क्वेश्चन था, 85 बच्चों का ये क्वेश्चन रॉन्ग हुआ था, देख लीजिए क्या गलतियां हुई थी उसको, ताकि दोबारा वो गलतियां ना हो पाए, ठीक है। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। चलिए, half cell reaction are given below. Half cell reaction आपको दिया हुआ है। हाफ सेल रिएक्शन क्या दिया हुआ है, यहाँ पे कोबाल्ट का हो रहा है ऑक्सीडेशन, एल्यूमिनियम का भी हो रहा है ऑक्सीडेशन। यहाँ पे ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दिया हुआ है। कह रहा कि standard EMF of the cell बताइए। आपको पता है कि standard EMF of the cell जो होता है ये किसके बराबर होता है, standard EMF of cathode minus standard EMF of anode होता है। देखिए जिसकी एसआरपी ज्यादा होगी वही आपका क्या बनाएगा, कैथोड। जिसकी एसआरपी ज्यादा होगी वो क्या बनाएगा, कैथोड, और जिसकी एसआरपी कम होगी वो क्या बनाएगा, एनोड बनाएगा। अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो ये एसओपी दिया है। अगर हम लोग यहाँ पे स्टैंडर्ड, अ, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दे रहा है तो इसको रिवर्स कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल, यानी निगेटिव से वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, पॉजिटिव 1.81 हो जाएगी। और यहाँ पे भी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दिया है, आप इसका रिडक्शन पोटेंशियल देखेंगे तो माइनस का 1.66। यही गलती हुई होगी, यहाँ पे ही गलती हुई होगी आप लोगों से कि आपने इसको ध्यान नहीं दिया होगा और, उम, डायरेक्ट वैल्यूज लेके सॉल्व कर दिया होगा। बाकी और इस क्वेश्चन में कुछ खास ऐसा था नहीं, ठीक है। तो अब ये गलती आपको, उम, नहीं दोहराना है, ये गलती से सीख लीजिए, ठीक है। वन पॉइंट माइनस का 1.6। अब यहाँ पे एसआरपी इसकी ज्यादा है, इसकी कम है, तो हम लोग यहाँ से क्या करते हैं, E naught of the cell की वैल्यू निकाल लेते हैं, स्टैंडर्ड ईएमएफ निकाल लेते हैं सेल की। यहाँ पे कैथोड की वैल्यू कितनी है, 1.81 माइनस, और ये किसका है, माइनस का, तो 1.66, 1.66 माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 181, सिक्सटी सिक्स कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा आपका, <clears throat> बताइए कौन सा आंसर आ रहेगा, थर्ड आंसर आ जाएगा, ठीक है। आप इसको जोड़ लीजिए, 181, 166, ये आ जाएगा, उम, 3.47 वोल्ट। क्लियर है, ये आ जाएगा 3.47 वोल्ट। क्लियर है बेटा। चलिए आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 55। चलिए 55 क्वेश्चन में क्या ऐसी प्रॉब्लम थी जो इतने सारे बच्चों के क्वेश्चन ये गलत हो गए, ठीक है। <clears throat> चलिए देखते हैं। इसमें देखिए होता क्या है कि आपको एक चीज पता होती है कि, अ, एस की और पी की, यहाँ पे देखा जाए तो एस और पी दिया हुआ है, कह रहा है सेम एनर्जी। अब आपको ये पता होता है कि एस और पी की एनर्जी क्या होती है, डिफरेंट होती है। लेकिन अब ये बात ध्यान रखिएगा कि हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एलिमेंट में ये डिफरेंस जो होता है बिल्कुल ना के बराबर होता है, नेग्लिजिबल डिफरेंस होता है। इसलिए हम लोग कह देते हैं, क्योंकि देखिए एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, हाइड्रोजन के पास एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, या हाइड्रोजन लाइक एलिमेंट जिनके पास एक इलेक्ट्रॉन हो वो वहाँ से वहाँ जंप करेंगे तो वहाँ पे आप बाउ रूल नहीं लगता है। इसलिए यहाँ पे हम लोग कहते हैं कि इनकी एनर्जी क्या होती है, सेम होती है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, हाइड्रोजन या हाइड्रोजन लाइक एलिमेंट जैसे लिथियम प्लस, उम, हो गया आपका, प्लस टू हो गया, हीलियम प्लस हो गया, तो इनकी जो अगर, अ, हम लोग एस और टू एस और टू पी, थ्री एस और थ्री पी, इनकी एनर्जी देखें तो एनर्जी डिफरेंस क्या होता है, अप्रॉक्सीमेट जीरो होता है। तो यहाँ हम लोग कह सकते हैं कि हैव सेम एनर्जी, ठीक है, ये क्या होता है, सेम एनर्जी। तो असर्शन आपका क्या है, करेक्ट है। रीजन में देखते हैं, for an atom same principal quantum number, same principal quantum 2 3 4 5 को सभी ले लो, S P D F have same energy. नहीं, सभी के लिए ये लागू नहीं होगा कि प्रिंसिपल क्वांटम नंबर सेम हो तो एस पी डी एफ की एनर्जी सेम है, नहीं, ये डिफरेंट डिफरेंट होती है। जबकि यहाँ पे क्या है, क्या रहा है, सेम कह रहा है, इसका मतलब ये रीजन आपका क्या हो गया, इनकरेक्ट। यानी assertion is correct but reason is incorrect. देखिए कौन से आंसर में है, assertion is correct but reason is not correct, answer number second. क्या हो गया, आंसर नंबर सेकंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, lithium has BCC structure. Lithium क्या है, बीसीसी स्ट्रक्चर है, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक स्ट्रक्चर है, ठीक है। डेंसिटी आप, डेंसिटी इज 530 kilogram पर metre cube, its atomic mass is इतना, अ, 6.94 ग्राम पर mole. Calculate the edge length of unit cell lithium metal. Edge length पूछ रहा है। देखिए आप डेंसिटी का फार्मूला तो आपको पता ही होगा, डेंसिटी इज इक्वल टू क्या होता है, density is equal to Z into M या ए भी को बहुत लोग कहते हैं, ठीक है, और अपॉन एन ए इंटू क्या हो जाएगा, ए क्यूब। यही होता है डेंसिटी का फार्मूला। आपको क्या दिया हुआ है यहाँ पे, डेंसिटी दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, डेंसिटी दिया हुआ है। बीसीसी का जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक में, अ, effective total number of effective atom कितना हो जाएगा, जेड की वैल्यू 2 हो जाएगी। कितना हो जाएगा, 2 होता है। अरे बॉडी सेंटर्ड में कॉर्नर और, अ, बॉडी सेंटर पे एटम होते हैं, तो कॉर्नर से क्या आ जाएगा, 8 कॉर्नर है, वन बाई एट से मल्टीप्लाई करोगे तो 1 आएगा, और एक बॉडी सेंटर पे, तो यहाँ जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा, 2। तो यहाँ पे z is equal to 2 आ गया। आपको एटॉमिक मास यहाँ पे गिवन है, ठीक है, एन ए की वैल्यू आप जानते हो, अब ए क्यूब निकालना है। अब कोई, अ, प्रॉब्लम बची क्या? बस जानते हो क्वेश्चन गलत कहाँ पे हुआ होगा, आप लोगों ने यूनिट नहीं चेंज करी होगी, बस यहीं से गलती हुई होगी। तो यूनिट चेंज करना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे यूनिट आपको सबको सेम में रखना है। अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो ये यूनिट चेंज करोगे तो डेंसिटी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, 0.5, यहाँ पे 53 किलोग्राम पर मीटर क्यूब को ten to the power minus three से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, 0.53 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे वैल्यूज पुट कर दीजिए, यहाँ पे वैल्यूज पुट करेंगे 0.53, जेड की वैल्यू 2 हो गई, मास आपको दिया है 6.94, ठीक है। अब उसके बाद आपका एन ए की वैल्यू 6.02 into ten to the power minus, minus नहीं बेटा प्लस 23 इंटू ए क्यूब, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट कर लेंगे, ए क्यूब कैलकुलेट कर लेंगे यहाँ से, और ए की वैल्यू जो आएगी ये आ जाती है 352 पिकोमीटर। कितना आता है, यहाँ से ए की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करना है यहाँ पे इसको अप्रॉक्सीमेट आप लेना चाहो तो भी ले सकते हो, ठीक है, क्योंकि आंसर थोड़ा सा दूर दूर है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है बहुत ज़्यादा, ठीक है। और ये बात ध्यान रखिएगा कि आंसर आपका पीकोमीटर में है। अभी जब यहाँ निकालेंगे तो इसको पीकोमीटर में आपको क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे सेंटीमीटर में आएगा, आप उसको क्या करोगे, पीकोमीटर में चेंज करेंगे तो ठीक है, कैलकुलेट कर सकते हैं। कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा आपका कुल मिला के कितना, आप चाहो तो इसको ऐसे लिख सकते हो इसको कैलकुलेट करने के लिए, तो ये आ जाएगा आपका 352 पीकोमीटर। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं हम लोग। <clears throat> कह रहा है कि एन ऑर्गेनिक कंपाउंड कंटेन 78%, क्या कह रहा है कि एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें 78%, 56 क्वेश्चन नंबर आपका 56, an organic compound contain 78% by weight carbon and remaining percentage of hydrogen. अरे ये क्वेश्चन आपका 2021 का क्वेश्चन है, neet का क्वेश्चन है, और इसमें आपको क्या करना होता है कि अब देखिए एम्पेरिकल फार्मूला पूछ रहा है, एम्पेरिकल फार्मूला पूछ रहा है और एटॉमिक मासेस आपको दिया है, नहीं भी दिया होता तो आपको इतना तो पता ही होता है। चलिए अब यहाँ पे देखते हैं 78% का मतलब कार्बन का मास हम लोग यहाँ पे कार्बन 78% बाई मास है तो 78 ग्राम डिवाइडेड बाई 2 इसका मोल, मोल रेशियो ले लेते हैं। और फिर हाइड्रोजन का बचा हुआ क्या है, हाइड्रोजन यानी वो कितना होगा 22%, 22 ग्राम डिवाइडेड बाई 1, तो ये आ गया आपका कितना बारह छह बहत्तर, ठीक है, 6.5 आ गया और ये आ गया आपका 22। अब इसको क्या करो, सिंपलेस्ट रेशियो ले लो इनका। सिंपलेस्ट रेशियो के लिए हम लोग क्या करते हैं, जो कम वैल्यू होती है उसी से उसको क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं। अब डिवाइड कर देंगे 6.5 अपॉन 6.5, ठीक है, इज इक्वल टू क्या हो गया, 1 हो गया। यहाँ पे 22 अपॉन 6.5। अब यहाँ पे अगर हम लोग इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली 3.33 के आसपास आ जाता है। कितना आ जाएगा, 3.3 के आसपास आ जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो कार्बन क्या है, अगर यहाँ पे हम लोग देखें, यहाँ पे ये बात ध्यान रखिएगा कि यही 3.6 आ जाता, 5 से ज्यादा होता तो हम लोग उसको 4 के अप्रॉक्स लेते और 5 से कम है तो उसको हम लोग क्या लेंगे, 3 के अप्रॉक्स लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 3.3। अब सा-, बहुत सारे बच्चों ने इसमें, अ, उस साल भी गलती कर दी थी, बहुत सारे बच्चों ने कहा कि अप्रॉक्सीमेटली 4 ले लेंगे, तो जिन्होंने 4 ले लिया उनका आंसर आ गया सी एच फोर और उनका क्वेश्चन हो गया गलत। इसलिए यहाँ पे आंसर क्या होगा, यहाँ पे हो जाएगा सी एच थ्री, तीन एक का कार्बन तीन हाइड्रोजन। क्लियर है बेटा? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन खत्म हो चुका है, ठीक है, तो आप इसमें जो भी डाउट हो तो उसको देख सकते हो, ठीक है। थैंक यू, धन्यवाद।
गुड मॉर्निंग बच्चों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel newlightneet में। मैं डॉक्टर कुलदीप आपके समक्ष लेके आया हूँ IPL-05 के 10 का दम। ठीक है, जैसा कि हमारे मेंटर डॉक्टर एस पी सिंह का एकमात्र सपना है, अब पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का अधिकार भी सबको। इसी को आगे बढ़ाते हैं इस मिशन को और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं पहला। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन क्या है, पेंसी फ्लावर इज। तो पेंसी फ्लावर इज की बात करते हैं तो ये क्या है, देखिए ऑक्जेलिस, ऑक्जेलिस, कोमेलिना, कोमेलिना, बियोला, है ना। तो बियोला क्या है, ये कैसा है, वॉयलेट कलर का होता है, वॉयलेट। ठीक है, और पेंसी का मतलब होता है थॉट, ये फ्रेंच लैंग्वेज का शब्द है, पेंसी मतलब थॉट, विचार। ठीक है, ओके, तो इसका जो आंसर है वो तो बायोलॉजी है ही है। ठीक है, बट क्या है इसमें तीनों की बात करते हैं तो ये तीनों के तीनों कैसे दिखाते हैं, दो तरीके के फ्लावर दिखाते हैं, कैस्मोगैमस जो कि हमेशा ओपन रहते हैं, नॉर्मल प्लांट, नॉर्मल फ्लावर्स की तरह रहते हैं, और दूसरे हैं क्लिस्टोगैमस फ्लावर्स जो कभी ओपन नहीं होते। तो इनमें किस प्रकार का पॉलिनेशन होगा, सेल्फ पॉलिनेशन। तो पेंसी किस में आता है, बा-, बायोला प्लांट में आता है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा सेकंड। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं।
Gonyaulax belong to the phylum. अब गोनियोलेक्स क्या होता है? जीनस होता है। इसको हम क्या बोलते हैं? रेड डिनोफ्लैजिलेट्स बोलते हैं। इनमें दो प्रकार के क्या मिलते हैं? फ्लैजिला मिलते हैं, ठीक। और ये किससे बिलोंग करता है? अब बात करें, देखिए फर्स्ट पे आते हैं तो क्राइसोफाइटा। क्राइसोफाइटा, क्राइसोफाइट्स क्या होते हैं? डायटम्स, डेस्मिट्स। पायरोफाइटा का मतलब होता है, पायरो माने होता है हीट, यानी कि इसको कॉमन नेम क्या हो सकता है? फायर एल्गी। क्या बोलते हैं इसको? फायर एल्गी। और गोनियोलेक्स की बात करते हैं, गोनियोलेक्स क्या करता है भाई? रेड टाइड। क्या करता है? Red tide. जब इनकी पॉपुलेशन बढ़ जाती है, जब इनकी पॉपुलेशन बढ़ जाती है समुद्र के अंदर, सी के अंदर, तो क्या होगा? पॉपुलेशन इंक्रीज हो जाती है बहुत तेजी से, तो क्या करते हैं? रेड टाइड करते हैं और साथ साथ में टॉक्सिन निकालते हैं। क्या नाम है उसका? सेक्सी टॉक्सिन, जिसकी वजह से ह्यूमन के अंदर पैरालिसिस हो सकती है। तो ये पायरोफाइटा इसका नाम है, कॉमन नेम क्या हो जाएगा? फायर एल्गी या क्या कहते हैं इसको? पायरोफाइटा। और ये जो फाइलम है वो फाइलम ना कह के क्या कहेंगे इसको? डिवीजन। क्या बोलते हैं इसको? डिवीजन बोलते हैं, या कैटेगरी। किससे बिलोंग करता है, किस डिवीजन से या कैटेगरी से? तो आप कहेंगे पायरोफाइटा, ठीक है, पायरोफाइटा। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, यूटीआर। यूटीआर क्या होते हैं भाई? अनट्रांसलेटेड रीजन। देखिए जो यूकैरियोट का एमआरएनए बनता है वो जस्ट कैसे बनता है? ट्रांसक्रिप्शन के बाद क्या बनता है? एच एन आर एन ए बनता है, ठीक है। अब एच आर एन ए क्या होता है? नॉन फंक्शनल होता है, अभी काम नहीं कर सकता, यूकैरियोट के अंदर नहीं काम कर सकता, ठीक है। तो क्या होता है, कुछ प्रोसेसिंग होती है जिसके द्वारा वो क्या किया जाता है, फंक्शन बनाया जाता है। हम जानते हैं कि नॉन कोडिंग और कोडिंग दोनों होते हैं उसमें, इंट्रॉन्स बोलते हैं नॉन कोडिंग को, है ना। और दूसरा क्या है उसमें, जो कोडिंग वाले हैं हमारे पास सीक्वेंस, ठीक है, उनका क्या नाम है? एक्सॉन्स। तो स्प्लाइसिंग के द्वारा उनको इंट्रॉन्स को निकाल दिया जाता है। अब दूसरा कॉम्प्लेक्स, अब दूसरी भी करेंगे तो इनकी जो फाइव प्राइम की बात करते हैं, थ्री प्राइम की बात करते हैं, इसके अंदर क्या है, हमें कैपिंग करनी होती है और यहाँ टेल लगानी होती है। तो कैपिंग किससे करते हैं हम लोग? मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट, इससे क्या करेंगे, कैपिंग कर देंगे, ठीक है। इसका फाइव प्राइम क्या हो गया, प्रोटेक्ट हो गया। जबकि इसकी पूंछ की बात करें, टेल की करें, तो यहाँ पे क्या आएंगे, एडिनाइलेट, एडिनाइलेट रेजिड्यू लगा देते हैं, एडिनाइलेट रेजिड्यू। तो बहुत सारे लग जाएंगे तो क्या होगा, पॉली ए कहते हैं। टेल कैसी है इसकी, poly A, poly A tail होगी। लगभग 200 से 300 उसमें क्या आते हैं, रेजिड्यू आते हैं, किसके, एडिनाइलेट के, ठीक है। तो उससे काम क्या है इनका, ये क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं इसको फाइव प्राइम की बात कर लेते हैं तो ये क्या करेगा, ये किसको बचाएगा, जो न्यूक्लियस एक्टिविटी है, ये, ये मैच्योर होने के बाद कहाँ आएगा, जब एच एन आर एन ए बन जाएगा तो न्यूक्लियस से कहाँ आएगा, साइटोप्लाज्म में। और हम साइटोप्लाज्म जानते हैं बहुत सारे न्यूक्लियस होते हैं, तो इसको बचाने के लिए कि ताकि डिग्रेड ना हो जाए एम आर एन ए, तो उसको बचाने के लिए क्या करते हैं, यहाँ फाइव प्राइम पे क्या आता है, मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट इसको बचाता है। साथ साथ में राइबोसोम से आगे चल के क्या होगा, इसका ट्रांसलेशन होगा, ठीक है, तो राइबोसोम को वाइंड करता है कौन, ये कैपिंग, इसको बोलते हैं कैपिंग, ठीक है। तो फाइव प्राइम की बात करते हैं, कैपिंग से ये काम होता है। दूसरा पॉली ए टेल की बात करते हैं। पॉली ए टेल में क्या हमने बोला, ये क्या करता है, इसको, इसको किससे बचाता है, ये क्या करेगा, एक तो ये आगे चल के क्या करेगा, जो इसके लिए ट्रांसलेशन की जरूरत पड़ेगी, ट्रांसलेशन के जो एंजाइम्स होंगे उनको बाइंडिंग साइड करेगा, और बाद में पहली और उसको न्यूक्लियस से क्या करेगा, साइटोप्लाज्म में एक्सपोर्ट करने के में काम आता है, ठीक है। ये किसमें हेल्प करेगा, एक्सपोर्ट करने में, एक्सपोर्ट टू दी साइटोप्लाज्म। यानी कि कुल मिला के कहने का ये है कि भाई ये करते क्या हैं यूटीआर, यूटीआर बहुत ज़रूरी है, जो कि क्या करते हैं, एमआरएनए को क्या करते हैं, स्टेबिलिटी देते हैं और उसको फंक्शनल बनाते हैं, फंक्शनल, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, मैच्योर एमआरएनए में क्या होते हैं, यूटीआर्स होना जरूरी है, वरना ट्रांसलेशन नहीं हो पाएगा। फाइंड द करेक्ट मैच, देखिए फाइंड द करेक्ट मैच। अब टीएमबी की बात कर लेते हैं। टीएमबी में क्या हो रहा है, अब टीएमबी का नाम जैसे पता चल रहा है टोबैको मोजेक वायरस, ठीक है। तंबाकू के पेड़ में मोजेक वायरस की बात करते हैं तो क्या है, वायरस है वो तो टीएमबी है ना, तो बैक्टीरिया तो होगा नहीं, हमने तो करेक्ट ढूंढना है। दूसरा कह रहा है कि आईसीबीएन, आईसीबीएन क्या होता है भाई, international code for botanical nomenclature. किसका नॉमेनक्लेचर करता है ये, प्लांट का, एल्गी का, फंगी, फंजाई का, ठीक है। तो ये तो एक बॉडी हो गई जो कि क्या है, नामकरण कर रही है, गाइडलाइन दे रही है, रूल रेगुलेशन बना रही है, ठीक है। तो ये टेक्नोलॉजी तो है नहीं, तो ये भी गलत हो जाएगा। बात करते हैं थर्ड की, बीएसई क्या है, वायरल डिजीज, बिल्कुल सही है। देखिए बीएसई क्या किससे होता है, प्रियॉन से होता है। प्रियॉन्स क्या होते हैं, मिसफोल्डेड प्रोटीन होते हैं, मिसफोल्डेड प्रोटीन होते हैं। अब हम जानते हैं वायरस के दो ही पार्ट होते हैं, एक तो प्रोटीन का कवर होता है जिसको कैप्सोमियर बन, बनता है, कैप्सोमियर्स यानी कि वायरल का कोट होता है, वायरस का कोट, और एक जेनेटिक मटेरियल होगा, चाहे आरएनए होगा या तो डीएनए होगा। तो इसमें क्या है, मिसफोल्डेड प्रोटीन की वजह से क्या हो जाता है, मैड काउ डिजीज हो जाती है, मैड काउ डिजीज, ठीक है। और ह्यूमन में क्या बोलते हैं इसको, सी जे डी, तो इसका मतलब है क्रूज़फेल्ड जैकब डिजीज। अब ये क्या होगा, जो इस मीट को खा लेगा, जो इन्फेक्टेड काउ है उसको मीट खा लेगा तो उसमें ह्यूमन में आ जाएगा। तो ये किससे बनता है, बीएससी किससे होता है, प्रियॉन से होता है। किससे होता है, prions, misfolded protein, misfolded प्रोटीन्स की वजह से होता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी एस सी, जबकि हम जानते हैं आरबीसी क्या होता है, रेड ब्लड कार्पसल्स होती हैं, तो रेड डाटा, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, करेक्ट आंसर थर्ड ऑप्शन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, लॉजिस्टिक ग्रोथ की बात कर रहा है। लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व क्या होता है भाई, सिग्मोइड होता है। कैसा होता है, सिग्मोइड, एस शेप। देखिए ग्राफ समझिए, पॉपुलेशन डेंसिटी का अगर हम ग्राफ लेते हैं, इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एन से, ठीक है। किसके अलोंग लेंगे, किसके रिलेशन में लेंगे, टाइम के, टाइम के रिलेशन में लेंगे। तो शुरुआत में ग्रोथ क्या होगी, बहुत कम होगी, ठीक है, फिर धीरे धीरे बढ़ रही है और एक पॉइंट तक आके क्या होगा, मैक्सिमम ग्रोथ रुक जाएगी, क्योंकि सोर्स क्या हुए, रिसोर्सेज क्या हुए, एग्जॉस्ट हो गए, फूड है, स्पेस, शेल्टर क्या हुआ है, लिमिटेड है सारे रिसोर्सेज। तो केवल यहीं तक क्या करेगा एनवायरनमेंट, इसको प्रोटेक्ट वो सपोर्ट करेगा, या इकोसिस्टम की बात करें तो यहीं तक सपोर्ट करेगा उसको, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, कैरिंग कैपेसिटी, कैरिंग कैपेसिटी। तो ये, ये वाला फेज क्या हो गया, लैग फेज, क्या बोलते हैं इसको, लैग, जो बहुत छोटी ग्रोथ होती है। मगर अब यहाँ देखेंगे लॉग फेज, या इसको बोलते हैं एक्सपोनेंशियल फेज, तो ये बहुत तेज़ी से बढ़ती है और एक मैक्सिमम आने के बाद क्या होगा, पॉपुलेशन ग्रोथ फर्दर नहीं बढ़ेगी, स्टडी फेज में आ जाएगा, रुक जाएगा। तो इसको बोलते हैं कैरिंग कैपेसिटी। तो किस प्रकार का इसका है लॉजिस्टिक ग्रोथ, एस शेप का, जबकि जे शेप किसमें मिलता है, बैक्टीरिया के अंदर। तो ह्यूमन का ह्यूमन के अंदर मिलता है। और क्या होता है ये मॉडल, मोर रियलिस्टिक होता है, मोर रियलिस्टिक मॉडल होता है सिग्मोइड, ठीक है, ठीक है। चलिए जी सेकंड आंसर इसका हो गया सही। नेक्स्ट पे आते हैं, देखिए कह रहे हैं haploid male gamete transfer related with, हम जानते हैं गिफ्ट का मतलब क्या है भाई, gamete intra fallopian tube transfer. Generally क्या होता है, फीमेल जो क्या है एग नहीं बना सकती, एन ओवुलेशन हो रखा है, एन ओवुलेशन प्रोड्यूस ही नहीं हो रहा है, अंडा नहीं बन पा रहा है, ठीक है, तो वो कंसीव कैसे करेंगी। तो क्या होता है इसमें फीमेल डोनर से हमने क्या है एग ले लिया और का, क्या ट्रांसफर कर दिया, जो हाँ फेलोपियन ट्यूब मदर के में क्या कर दिया, ट्रांसफर कर दिया। यानी कि क्या बात है, केवल क्या हुआ, फीमेल गैमीट का ही ट्रांसफर हुआ है, ठीक है। फीमेल गैमीट का ट्रांसफर किसमें करते हैं, गिफ्ट में मोस्टली, ठीक है। तो ये तो हमने बात करी है मेल की, तो ये तो होगा नहीं, ठीक है। बात करते हैं आईसीएसआई की कर लेते हैं। इसका मतलब क्या है भाई, intracytoplasmic, intracytoplasmic sperm injection, intracytoplasmic, intracytoplasmic sperm injection, इसमें क्या करते हैं, मेल गैमीट को यानी कि स्पर्म को क्या करते हैं, जो फीमेल, अ, ओवा है उसके अंदर क्या करेंगे, इंसर्ट करेंगे इंजेक्शन के थ्रू, ठीक है। तब क्या होगा, आईसीएसआई, आईसीएसआई हो जाएगा, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर। मगर बात करते हैं इसकी भी देख लेते हैं, ईटी और आईयूटी को भी देख लेते हैं। इसका मतलब क्या भाई, एम्ब्रायो ट्रांसफर। जब ब्लास्टोमियर क्या हो, 8 से कम होंगे तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, एम्ब्रायो ट्रांसफर कहते हैं उसको। जबकि इंट्रायूट्राइन ट्रांसफर किसे कहते हैं अपन लोग, जब मोर देन 8 ब्लास्टोमियर होंगे, ठीक है। तो इसमें आप देखते हैं ए आई आ जाता है, जो मेल गैमेट की बात करें ट्रांसफर की तो ए आई या आई सी एस आई भी कर सकते हैं, या इंट्रायूट्राइन इंसेमिनेशन भी बोलते हैं, इंट्रायूट्राइन इंसेमिनेशन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, second answer will be correct answer. Haploid male gamete transfer की बात करें तो किसकी बात कर रहे हैं, आई सी एस आई की। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। चलिए इसमें देखें क्या कह रहे हैं, stem become leafy flattened and leaf into spine. कह रहे हैं स्टेम कैसा बन गया, लीफी बन गया, और कैसा है, फ्लैट हो गया, चौड़ा, ठीक है। आपने देखा होगा नागफनी के पेड़ में देखा होगा, ये स्पाइन से ये स्पाइन बन गए, ये स्पाइन क्या है एक्चुअली, लीफ है इसकी, ठीक है। और स्टेम कैसा बन गया, चौड़ा हो गया। और कह रहे हैं कि अब ये एग्जाम्पल क्या कहेंगे इसको, फाइलोक्लॉइड बोलते हैं, फिलोक्लॉइड, फिलोक्लॉइड बोलते हैं इसको, ठीक। अब और दूसरे ऑप्शन पर देख लेते हैं, फिलोइड क्या होते हैं भाई, फिलोइड क्या इसमें मिलते हैं, आप देखेंगे Australian, Australian acacia, Australian acacia में, जिसको बोलते हैं बबूल का पेड़, ठीक है, ऑस्ट्रेलियन अकेसिया या बबूल, उसमें क्या होता है, पिटियोल होता है, पत्ती का जो पार्ट है पिटियोल, वो क्या करता है, मॉडिफाई करता है, तो उसमें क्या बनता है, फिलोइड कहते हैं उसको। जबकि क्लेडोइड की बात करते हैं, ये एस्पेरेगस, एस्पेरेगस शतावरी का पेड़ होता है, शतावरी, ठीक है। तो वो वहां पे क्या करता है, एक जो इंटरनोड क्या होगा, लॉन्ग हो जाएगा। इंटरनोड क्या होता है, इसमें एक लॉन्ग हो जाता है और वहीं से क्या निकलते हैं, पत्ती जैसा बन जाता है, उसमें क्या करते हैं, वहीं से क्या निकलता है, लीफ लाइक रहता है, ये भी लीफ लाइक स्टेम हो जाएगा इसका, और वहां से क्या निकलेंगे, बर्ड निकलेंगी, फ्लावर की बर्ड निकलती हैं। जो कि फिलो-, फिलो-, फिलोक्लेड में क्या निकलता है भाई, फिलोक्लेड की बात करें तो फ्लैटन हो जाता है और लीफ कैसी हो जाती है, पत्ती जैसी, ठीक है। जबकि थॉर्न की बात कर लेते हैं, थॉर्न क्या होता है भाई, ये भी क्या होता है, स्टेम का ही मॉडिफिकेशन है, जिसमें एक्सिलरी बर्ड क्या होती हैं, किस बन जाती हैं, बुडी एंड पॉइंटेड। आप देखेंगे सिट्रस प्लांट में देख लेंगे, सिट्रस प्लांट में मिलेगा और बोगनविलिया में मिलेगा, बोगनविलिया में मिल जाएगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, third option will be correct answer.
चलिए नेक्स्ट बात है, the strongest evidence that DNA is genetic material come from, कहां से निकल के आई ये बात? तो देखिए, the fact that chromosomes are made of DNA, the knowledge that the DNA present in the nucleus, that DNA has power to replicate, studies on the transformation of the bacteria cell. इसमें हम देखें तो एक्सपेरिमेंट की बात करें तो इसमें एक्सपेरिमेंट एक ही के द्वारा हुआ है, ठीक है, और उसे पता नहीं चल रहा है, बट ये है कि एक्सपेरिमेंट से क्या चल रहा है। शुरुआत में किसने किया था? ग्रिफिथ ने किया था, फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने किया था 1928 के अंदर। किस बैक्टीरिया पर काम किया था? स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी पे, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोने, ठीक है। इसकी दो स्ट्रेन बनते हैं, आर स्ट्रेन और एस स्ट्रेन। आर में क्या है, कैप्सूल नहीं होता है, नॉन कैप्सुलेटेड होता है, नॉन कैप्सुलेटेड, ठीक है, नॉन कैप्सुलेटेड। और जो एस स्ट्रेन था इसमें क्या था, एन कैप्सुलेशन हुआ था, कैप्सूल बन गया था, एन कैप्सुलेटेड। अब यही क्या होता है, कैप्सूल बीमारी करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, इसको बोलते हैं विरुलेंस। बीमारी करने की क्षमता किसमें, एस वाले स्ट्रेन में। अब इसको हमने क्या किया, जो आर से तो बीमारी हो नहीं सकती तो मरता नहीं है, माइस, माइस पे एक्सपेरिमेंट किए थे तो इससे मरता नहीं है, मगर एस से क्या होता है, मरता है। लाइव अगर यूज करेंगे ये लाइव दोनों को, बट क्या किया है इसने, आर लिया लाइव और हीट किल्ड क्या लिया, एस। हीट से क्या किया उसको, एस को हटा दिया, है ना, हीट किल्ड एस लिया, तो फिर भी क्या हुआ, माइस की डेथ हो गई, माइस क्या हुआ, डाई हो गया। ऐसा क्यों? तो उन्होंने देखा कि भाई हीट किल्ड की बात भी क्या हुआ, इसने ट्रांसफॉर्म किया है कुछ, यानी कि इसका जो हीट किल्ड एस है उसने क्या किया, ट्रांसफर कर दिया कुछ जेनेटिक मटेरियल, ठीक है। बाद में पता चला कि वो क्या था, डीएनए। तो इसको क्या बोला था ग्रिफिथ ने, ट्रांसफॉर्मेंट प्रिंसिपल बोला था। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, fourth answer will be correct answer, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, which of the following is related with the reward, ठीक है, या अवार्ड। तो ये किससे बिलोंग करता है, देखिए F R S, F R S का मतलब क्या है भाई, फेलोशिप ऑफ फेलोशिप, किसकी फेलोशिप है भाई, fellowship of Royal Society of London, Royal Society London के अंदर, और ये कहाँ है, यूके में, यूनाइटेड किंगडम में, ठीक है। पेन की बात कर लेते हैं, ये इस, किसको मिला था, ये मिला था पंचानन माहेश्वरी को, पंचानन, पंचानन माहेश्वरी, कब मिला था? 1965 के अंदर। कब मिला था? 1965 के अंदर। इन्हीं को क्या बोलते हैं? Father of Indian plant embryology, ठीक है, father of Indian plant embryology, ठीक है। ये सेकंड बॉटनिस्ट थे जिनको ये फेलोशिप मिली थी रॉयल सोसाइटी लंदन की, ठीक है। दूसरी बात है पेन और पी सी देखिए एम्ब्रियो सेक से बिलोंग करते हैं। Primary endosperm nucleus, primary endosperm cell, MMC हो गया माइक्रोस्पोर मदर सेल। तो ये रिवार्ड की तो बात कर नहीं रहे, तो रिवार्ड क्या मिला इनको, सम्मान किससे मिला? एफ आर एस फेलोशिप मिली इनकी 1965 के अंदर पंचानन माहेश्वरी को। चलिए आंसर इसका हो जाएगा पहला। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। कह रहे हैं medusa, medusa is umbrella shape, कहाँ मिलेगी? फाउंड इन, तो हाइड्रा की बात कर लें, हाइड्रा में क्या मिलता है भाई? पॉलिप मिलती है। हाइड्रा की बात करें तो कैसा मिलता है? पॉलिप शेप, टेंटाकल लगे रहते हैं। तो जैसे प्लांट की पंखुड़ियाँ होती हैं फूल की पंखुड़ियाँ, मतलब क्या हो गया आपका पेटल्स। तो हाइड्रा की बात करें तो इसमें मिलती है पॉलिप, पॉलिप कंडीशन। जेली फिश को और क्या बोलते हैं? ऑरेलिया। क्या बोलते हैं बच्चों? ऑरेलिया। और इसमें क्या मिलता है अपन को? मेडुसा। कैसी मिलेगी? मेडुसा फॉर्म मिलेगी। जबकि एडम्सिया को क्या बोलते हैं? सी एनिमोन। क्या बोलते हैं इसको? सी एनिमोन। और हम जानते हैं एनिमोन क्या होता है भाई? फ्लावर्स को ही बोलते हैं, ठीक है। इसमें भी क्या होंगे? इसमें भी क्या होते हैं? पॉलिप कंडीशन मिलती है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Jelly fish 107। Thank you so much बच्चों, आज इतना ही। Thank you so much.